हेलो एवरीवन, मैं हूं आनंद मेहता और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Adani Wilmar लिमिटेड के बारे में। देखिए, बड़ी बड़ी खबरें आ रही थी, खबरें बुरी बुरी खबरें भी यहाँ पे आ रही थी, जिसकी वजह से प्रेशर में था स्टॉक, लेकिन आज देखा जाए तो बढ़िया तेज़ी है। और वैसी क्या खबरें थी जिसकी वजह से स्टॉक गिर रहा था, डिस्कस करेंगे इस वीडियो में, जानेंगे सब कुछ। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो जेन्युइन इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन बीट कीजिए, क्योंकि फ्यूचर में ऐसे बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, अगर मैं आज देखूं तो आज इसमें तेज़ी है, 2.73% की बढ़िया तेज़ी देखने को मिल रही है। हालांकि जब ये बाज़ार ओपन हुआ था तो ऊपर ओपन हुआ था काफ़ी, जब कल से तो काफ़ी ज़्यादा ऊपर ओपन हुआ था। और पिछले पाँच दिन की बात करें, देखिए साढ़े तीन परसेंट की गिरावट है यहाँ पे। एक महीने में बात करेंगे साढ़े चार परसेंट की गिरावट है, छः महीने में बात करेंगे सात सवा सात परसेंट से भी ज़्यादा की गिरावट है। इस पूरे साल में देखा जाए तो छत्तीस परसेंट की गिरावट है। हिंडनबर्ग के रिपोर्ट के बाद ये काफ़ी ज़्यादा गिरा था ये स्टॉक, और पिछले एक साल देखा जाए तो इकतालीस बयालीस परसेंट से भी ज़्यादा की गिरावट है। बट जो तेज़ी है वो पिछले पाँच साल में यहाँ पे ग्रीन में दिख रहा है, बट तेज़ी बिल्कुल भी नहीं है। जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स ना ही ज़्यादा उतनी बड़ी कोई तेज़ी है, ना ही उतनी बड़ी कोई गिरावट है। हालांकि इस बीच जो स्टॉक हाई पे था ये सात सौ अस्सी रुपये के हाई पे था उनतीस अप्रैल पिछले साल दो हज़ार बाईस में, वहाँ से थोड़ा घटा पाँच सौ पचासी रुपये के आसपास गया, फिर वहाँ से बढ़ा था आठ सौ नौ रुपये का हाई बनाया था, बड़ी लंबी छलांग मारा था। और फिर वहाँ से जब रिपोर्ट आई हिंडनबर्ग का तो इसमें बड़ी गिरावट दिखाई दी थी, तीन सौ बासठ के आसपास इसने अपना लो बनाया था। और I think उसी के आसपास अभी ट्रेड होते हुए यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और एक्चुअली इसमें मैं एक चीज़ और इंक्लूड करूँगा, जो बातें हैं कि बहुत सारे कंपनी है अडानी ग्रुप के, लेकिन मुझे सारे अच्छे नहीं लगते। कुछ कंपनियां हैं जैसे Adani Wilmar, Adani port, Adani enterprises, ये कुछ कंपनियां हैं दो तीन जो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग दिखती है मुझे। तो देखिए, जिस खबर की बात यहाँ पे चल रही थी कि अडानी जो है अपनी इस कंपनी को अलग करने वाली थी, इनकी इसमें जो प्रमोटर होल्डिंग थी वो बेच देने वाली थी, कंपनी को अलग करने वाली थी। लेकिन फिलहाल जो Adani enterprises clarify on report of plan to exit Adani Wilmar venture, so इन्होंने बोला है कि नहीं, ऐसा कोई न्यूज़ नहीं है, ऐसा कोई आ, हमने कोई स्टेटमेंट नहीं दिया है। हालांकि ऐसी रिपोर्ट देखने को मिली थी हमें, बट अभी क्लैरिटी इन्होंने दिया। On August ten clarified on media reports that the Port to Power Group was planning to sell its stake in FMCG joint venture Adani Wilmar, saying the there is no such event that uh, required disclosure. So uh, we would like to clarify that as now there are no such event considering the media report which requires any disclosure from the company side in accordance with the regulation thirty of SEBI listing regulation. Billionaire Gautam Adani led conglomerate said it a regulatory filing in the event of any development that requires disclosure, we will disclose the same in accordance with the regulatory requirements in added.
सो, जो ब्लूमबर्ग रिपोर्टेड इन्होंने बताया था कि अडानी जो कि जो लगभग 44-45% की जो इनकी होल्डिंग है वो भैया बेचने वाले हैं किसी दूसरी कंपनी को और इसको ग्रुप से अलग करने वाली है, ऐसे खबरें आ रही है। लेकिन हालांकि फ़िलहाल 10 तारीख को जो मीडिया में इन्होंने आके क्लियर करा है करा है कि ऐसी कोई न्यूज़ नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं है, हम इसको अलग करने वाले नहीं है, अभी बेचने वाले नहीं है, ऐसी कोई उनकी मतलब प्लानिंग नहीं चल रही है। इन्होंने बिल्कुल पूरी तरीके से डिनाई किया है इसको। और जहाँ तक बात करूँगा जो गिरावट की वजह बन रही थी, वो गिरावट की वजह तो थी कि इनके जो रिजल्ट आए थे वो ख़राब आए थे, नेगेटिव आए थे, क्वार्टरली भी डाउन था, ईयरली भी डाउन था, जानेंगे उसके बारे में। लेकिन उससे पहले वॉल्यूम जानेंगे, तेईस लाख से भी ज़्यादा वॉल्यूम आज ट्रेड होते हुए दिखाई दिए यहाँ पे। और कंपनी में काफ़ी ज़्यादा चीज़ें उलट फेर देखने को मिली है। According to Money Control user 78% लोग बाई करने के रिकमेंडेशन करें, 20% सेल करने के लिए और 2% होल्ड करने के लिए। देखिए जहाँ तक डिविडेंड की बात है तो भूल जाइए कि कंपनी डिविडेंड देगा। अडानी जो ग्रुप है वो डिविडेंड के लिए बिल्कुल भी नहीं जाना जाता। और जो क्वार्टरली रिजल्ट यहाँ पे आए थे 2 अगस्त को आए थे, इसी महीने 4-5 दिन पहले। सो जानने का प्रयास करेंगे क्वार्टरली रिजल्ट क्या था, कितनी ज़्यादा गिरावट थी उसमें। सो यहाँ पे हम देखेंगे कि देखिए चौदह हज़ार सात सौ चौबीस करोड़ का इनका रेवेन्यू था जून 2022 में, एक साल पहले। फिर वहाँ से बारह हज़ार नौ सौ अट्ठाईस करोड़ का हुआ इस बार, यानी कि घटे हैं, काफ़ी ज़्यादा घटे। और यानी कि क्वार्टरली भी घटे, तेरह हज़ार आठ सौ तिहत्तर करोड़ था मार्च वाले में, वहाँ से भी घटा है ये। और ज़्यादा रेवेन्यू में प्रॉफिट का बात करेंगे तो एक साल पहले जहाँ पे एक सौ चौरानवे करोड़ का प्रॉफिट था, अभी अठहत्तर करोड़ का लॉस है इनका। तो भैया ये बड़ी बात कह सकते हैं, थोड़ी दिक्कत तो है इस कंपनी में। सितंबर 48 करोड़ का था, फिर 246 करोड़ का हुआ, फिर 93 करोड़ का हुआ और अभी 78 करोड़ का लॉस। तो कहाँ नाइन्टी वन नाइन्टी फोर करोड़ का प्रॉफिट और कहाँ 78% करोड़ का लॉस, माफ़ कीजिएगा। और जहाँ तक मैं बात करूँगा जो ईयरली प्रॉफिट इनके हैं, ईयरली प्रॉफिट भी बढ़े थे 2022 में 804 करोड़ का हुआ था, बढ़ रहे थे, लेकिन 2023 में घटे हैं, पाँच सौ तिरासी करोड़ का इनका प्रॉफिट रहा। और हालांकि अगर आप Adani Wilmar को नहीं जान रहे तो आपने फॉर्चून ऑयल का नाम जरूर सुना होगा। एफएमसीजी सेक्टर में जो एडिबल ऑयल होता है उसकी मार्केट लीडर है ये कंपनी और काफ़ी ज़्यादा अच्छा और स्ट्रॉन्ग कंपनी है। बहुत सारे प्रोडक्ट हैं इनके। और हालांकि एफएमसीजी सेक्टर में बहुत सारे ब्रांड को भी इन्होंने एक्वायर किया अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए। तो जिस हिसाब से यहाँ पे मुझे लगता था कि और भी ज़्यादा गिरावट होनी थी, बट ये गिरावट हालांकि रुकी हुई है, बट ये गिरावट मेरे को लगता है टेम्प्रोरी और भी ज़्यादा गिरावट देखने को मिलेगा। तीन सौ साठ रुपये से भी नीचे जाते हुए आपको दिखेगी आने वाले टाइम पे। क्योंकि देखिए बहुत चीज़ें यहाँ पे ये है ना कि एक बहुत बड़ी गिरावट है और जो अभी तेज़ी है मुझे लगता है वो टेम्प्रोरी तेज़ी है। जो स्टेटमेंट इन्होंने दिया हुआ गौतम अडानी जी ने, उसको लेकर के यहाँ पे इन्होंने ये तेज़ी आज देखने को मिली मार्केट में, जो गैप अप ओपन हुआ है और एक रेंज में फिर वहाँ से ट्रेड करते हुए दिखा है। लेकिन आगे अगर मैं बात करूँ तो गिरावट इसमें पक्का देखने को मिलेगी। और जो तो पी रेशियो की बात करूँ तो अडानी के जितने सारे स्टॉक है जनरली उसमें जो पी होता है वो महंगा ही होता है।
एक सौ छप्पन रुपये का पी रेशियो इनका और जो सेक्टर पी है फोर्टी थ्री रुपीज़ का है। महंगा कह सकते हैं, सस्ता तो यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं है। देखिए हिंडनबर्ग के बाद काफ़ी ज़्यादा स्टॉक गिरा है और उतनी बड़ी तेज़ी भी यहाँ पे दिखी नहीं है। उसके बाद भी यहाँ पे स्टॉक काफ़ी ज़्यादा हाई पी वैल्यूएशन पे ट्रेड करते हुए दिखाई दे रहा है। फिफ्टी परसेंट टिकट टाइप के एनालिस्ट आपको बाइंग के रिकमेंडेशन कर रहे हैं। प्रमोटर होल्डिंग में यहाँ पे देखूंगा eighty seven point nine four percent की प्रमोटर होल्डिंग है और जो mutual fund zero point zero six percent, other domestic institutions की मैं बात करूँ तो डोमेस्टिक यहाँ पे नहीं है, फॉरेन इंस्टीट्यूशन की बात करूँ one point one five percent है। रिटेल और अदर की बात करूँ मैं, जिसमें से रिटेल बंदे nine point seven three percent और अदर पार्टीज one point one two percent पे यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग होल्डिंग बनाते हुए दिख रहे हैं। और एक्चुअली अगर मैं बात करूँगा जो जो शेयर पैटर्न होल्डिंग में जहाँ तक जो चीज़ें हैं कि eighty seven point nine four percent जो यहाँ पे होल्डिंग और सेबी का नियम कहता है कि लिस्टिंग के तीन साल के भीतर आपको जो प्रमोटर होल्डिंग है वो कम से कम सेवेंटी फाइव को आपको सेवेंटी फाइव की आपको करनी पड़ेगी। तो आपको देखने को मिलता है कि ये कंपनी कब अपना स्टेक बेचती है, क्योंकि बेचना तो इनको पड़ेगा ही। और जहाँ तक मैं बात करूँगा फ्रेश बाइंग की, तो जो फ्रेश बाइंग के मौके हैं ना, मुझे यहाँ पे नहीं दिख रहा। अभी मैं कह रहा हूँ कि कंपनी में बहुत सारी दिक्कतें चल रही है, तो अभी आप वेट करो। और हाँ, अगर ये स्टॉक थ्री फिफ्टी से कम में मिलता है नीचे में तो आप बाय करो, क्योंकि पी रेशियो के हिसाब से मुझे अडानी स्टॉक उतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता। वैल्यूएशन के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा महंगा रहता है, रिटेल बंदे समझ नहीं पाते कि उन्हें क्या डिसीजन होना चाहिए। और देखिए काफ़ी मात्रा में यहाँ पे गिरावट हुआ है, ईयरली में बात करूँ तो प्रॉफिट में लॉस हुआ है, प्रॉफिट में तो क्वार्टरली भी और ईयरली भी काफ़ी ज़्यादा जो निराशाजनक रहा है इनके जो रिजल्ट है। तो आने वाले रिजल्ट पे भी हमारे फोकस होने चाहिए कि जो सितंबर और जो आने वाले दिसंबर में जो रिजल्ट होंगे उन पे भी हमारा ध्यान होना चाहिए। और जहाँ तक मैं बात करूँगा, अभी मैं इसमें शॉर्ट टर्म पे के लिए थोड़ा बेरिश हूँ, इसमें और ज़्यादा नीचे ये जाएगा स्टॉक और वहाँ पे हमारे लिए बाइंग के मौके बनेंगे, क्योंकि जैसे रिजल्ट है उसमें गिरावट और होनी है, जो होंगी ही होंगी ही वो गिरावट, क्योंकि कंपनी जो मार्केट इसको पॉजिटिव वे में नहीं ले रही है इस हिसाब से, जितनी ज़्यादा अभी हिसाब से जो करेक्शन इसमें देखने को मिला है वो करेक्शन से और ज़्यादा आने की मुझे लगता है थ्री फिफ्टी के आसपास स्टॉक आपको जरूर देखने को मिलेगा, वहाँ पे आप फ्रेश बाइंग के मौके देख सकते हो। और जब लॉन्ग टर्म की मैं बात करूंगा तो लॉन्ग टर्म में मैं बुलिश हूँ, क्योंकि जहाँ तक मैं बात करूंगा बहुत सारे ब्रांड इन्होंने एक्वायर किया है। और एफ एम सी जी सेक्टर में अगर मैं बात करूँ तो बहुत सारे इनका बिजनेस जो फंडामेंटल है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। छोटे दुकानों से लेकर के बड़े बड़े मॉल में इनके प्रोडक्ट मिल जाएंगे। सो लॉन्ग टर्म के हिसाब से मैं बुलिश हूँ और ये मेरे इंडिविजुअल राय है। आप क्या सोचते हैं स्टॉक के बारे में वो मुझे अपने कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। और डीमैट अकाउंट और ट्रेडिंग अकाउंट अगर आपके पास नहीं है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने Samco सिक्योरिटीज़ का लिंक दे रखा है, आप जाके फ्री में अपना डीमैट अकाउंट और ट्रेडिंग अकाउंट खोल सकते हो। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.